Hi, this is Ankit Mishra और आप देख रहे हैं BASE INFRA का यूट्यूब चैनल। हम 10 साल पुरानी कंपनी है, lucknow realestate market में आपको असिस्ट करते रहते हैं आपके प्रॉपर्टी बाइंग में और एक अच्छी डील दिलाने में। हमारे एग्जीक्यूटिव को दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। आज का वीडियो जिस बारे में है वो एक नया प्रोजेक्ट है शालीमार का, Shalimar Sky Garden, a high end luxury product on Lucknow Ayodhya road, next adjacent to, अगर आप इधर से ट्रैवल कर रहे हैं तो फैजाबाद रोड से तो पॉलिटेक्निक पे वो फ्लाईओवर लेने से पहले टुवर्ड्स मुंशी पुलिया, उससे पहले लेफ्ट हैंड साइड पर मिल जाता है आपको ये प्रोजेक्ट का साइट लोकेशन। ये एक मिक्स लैंड यूज था, तो ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर पे इसमें आपको रिटेल शॉप भी मिल जाती हैं। ग्राउंड फ्लोर और रिटेल मिला के टोटल 23 शॉपें हैं, जिसमें से ग्राउंड पर है 12 और फर्स्ट फ्लोर पर 11 शॉपें हैं। इस बिल्डिंग की टोटल हाइट है 22 फ्लोर की और इसमें 4 एंड 3 बी एच के के कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं। शालीमार का ये रिसेंट लॉन्च जो हुआ था वो बानवे सौ रुपए पे हुआ था और करीबन दस हजार रुपए पे इस समय ट्रेड कर रहा है मार्केट में। बहुत ही सिलेक्टिव इन्वेंट्री थी थ्री बी एच के की, एक नया कॉन्सेप्ट था। थर्टीन फ्लोर पर इन्होंने एक स्काई वॉक डाला था विद एन इन्फिनिटी पूल, नीचे दो फ्लोर पे रिटेल डाला था। प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन ऑलरेडी शुरू हो चुका है। सेल की स्टेटस बात करेंगे तो अराउंड 70-80% सोल्ड आउट हो चुका है। अब अगर हम बात कर लेते हैं रेसिडेंशियल, जैसा मैंने क्योंकि आपको पहले कमर्शियल के डिटेल दे दी है, रेसिडेंशियल की अगर बात करेंगे तो थ्री बी एच के इसमें आपको 2500 स्क्वायर फीट का मिल जाता है, जिसमें कि ये एक सुपर एरिया है जिसमें कि कारपेट एरिया करीबन 1680 स्क्वायर फीट का है। फोर बी एच के मिल जाता है आपको 3550 स्क्वायर फीट का और 3900 का ग्राउंड फ्लोर पर एक यूनिट मिल जाती है। फोर बी एच के तीन हजार पाँच सौ पचास स्क्वायर फीट का है, जिसमें कि कारपेट एरिया है 2321 स्क्वायर फीट का। टोटल नंबर ऑफ यूनिट की बात करेंगे तो 130 यूनिट इस प्रोजेक्ट में है। ग्राउंड और अगर इसका लेआउट अगर आप देखेंगे तो बीच में जो सेंट्रल फेसिंग यूनिट है, जो सेंट्रल यूनिट है वो थ्री बी एच के की है, जो दोनों एज की यूनिट है जिसमें एक तरफ फेसिंग होगा अयोध्या रोड और दूसरी तरफ फेसिंग हो रही है आपकी टुवर्ड्स विभूति खंड, ये आपकी फोर बी एच के की यूनिट आ जाती है। थर्टीन फ्लोर पे जैसा मैंने आपको बताया एक इन्फिनिटी एज पूल है, guest waiting area, pool side, charging room, cafeteria, automatic nets, cricket nets के साथ 13 हाईलाइटेड amenities हैं। और ये प्रोजेक्ट उस पूरी विसिनिटी को अगर आप देखेंगे तो बहुत टाइम से उस प्रोजेक्ट, उस पूरी विसिनिटी में कोई भी प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं हुआ था। पुराने प्रोजेक्ट जैसे कि ओमैक्स हाइट, एल्डिको एलिगेंट, ऐसे प्रोजेक्ट वहां पर एग्जिस्ट करते थे। रिसेंट जो लास्ट क्लोज हुआ है वो एक्सपीरियन कैपिटल का हुआ है, जो अगेन एक गुड़गांव बेस्ड डेवलपर था, माईवान शटरिंग पे थी। पोजीशन के बाद एक स्लाइट फीडबैक है कि शायद वॉल्स पतली होने की इंटरनल की वजह से वॉइस ट्रैवल का इशू वहाँ पर हाईलाइट हो रहा है। बहरहाल ये क्लेम है जो मुझे एक और दो रेसिडेंट्स के थ्रू फीडबैक मिला हुआ है, तो मैंने कहा आपके साथ साझा कर दूं। शालीमार अपनी बिल्ड क्वालिटी को लेकर बहुत स्पेसिफिक रहता है। अगेन इनका एक लग्जरी प्रोडक्ट है, तो उसी हिसाब से आपको specifications इसमें देखने को ज़रूर मिलेंगी। ऐसे ही लग्जरी प्रोडक्ट के लिए हमने एक और, या लग्जरी मार्केट को अंडरस्टैंड करने के लिए हमने एक रिसेंट वीडियो शूट किया जो अगले एक हफ्ते के बीच में आपके पास आ जाएगा। तो अगले एक हफ्ते तक अगर आप कोई लग्जरी प्रॉपर्टी ले रहे हैं तो रुक जाइएगा, फीडबैक ले लीजिएगा और उसके बाद ही फाइनल करिएगा। शायद कुछ ऐसी जानकारी मिल जाए जो आपको आपके डिसीजन लेने में बहुत बड़ा फैक्टर बाद में प्ले करेगा। बहरहाल आज का इतना ही था। Shalimar Sky Garden का एक इंट्रोडक्शन वीडियो दे दिया है। अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। This is Ankit Mishra signing off. Base infra solution property सही दिलाएंगे।